Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिजाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये पैटर्न। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं, बड़ों के Sweater में, बच्चों के Sweater में, Cardigan, जैकेट, आप चाहे तो फ्रॉक की घेर में भी इसको बनाइए, अच्छी लगेगी ये डिजाइन, कैप में बनाइए। तो ये है हमारी राइट साइड देखिए इस डिजाइन का, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस डिजाइन को बनाने के लिए हमको तेरह के मल्टीपल फंदे चाहिए, यानी thirteen into thirteen plus two edge stitch extra हमारी ये डिजाइन सेट हो जाएगी। दस सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो यहाँ पे देखिए इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने थर्टीन प्लस थर्टीन यानी कि ट्वेंटी सिक्स प्लस टू यानी ट्वेंटी एट, टोटल अट्ठाईस फंदे मैंने लिए हैं। फर्स्ट रो राइट साइड, पहला फंदा एज स्टिच उतार लेंगे। अब हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। तो ये देखिए दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा और एक सीधा, ये हो गया हमारा हाफ। देखिए ये पैटर्न जो है ये सीधा, ये इतना छह फंदा, इतना छह फंदा, एक फंदा बीच का, तो टोटल हमारे तेरह फंदे। तो ये हो गए हमारे सात फंदे। और अब सेम यही चीज हम फिर से करेंगे। तो दो उल्टा, दो सीधा और दो उल्टा। तो ये हो गई हमारी एक डिजाइन यहाँ पे कंप्लीट, फर्स्ट रो। अब ये देखिए एज स्टिच है, यहाँ पे देखिए दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, बीच में एक सीधा, फिर दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। तो ये है तेरह फंदे का पैटर्न। इसी को रिपीट करेंगे फिर से। तो देखिए दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, बीच का एक सीधा, और इसके बाद फिर यही रिपीट करेंगे तो दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। ये हो गया अगला तेरह फंदा और एज स्टिच सीधा। फर्स्ट रो कंप्लीट। दो डिजाइन हमारी यहाँ पे बनेगी। रॉन्ग साइड से सारे फंदे हमारे उल्टे उल्टे, तो पहला फंदा उतार के सभी फंदों को हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बिन लेंगे।
तो रॉन्ग साइड से आपको हर बार उल्टा उल्टा ही बिनना है, राइट साइड से हमारा जो पैटर्न है वो बनेगा। तो ये है सेकेंड रो, यानी कि दूसरी सिलाई। तो इस तरीके से दूसरी सिलाई हमारी उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, और एज स्टिच हम लास्ट में दोनों तरफ से सीधा बिनेंगे। तो ये हो गया हमारा एज स्टिच। थर्ड रो हम फिर से सेम बिनेंगे। आठ सिलाइयों तक हमारा ये पैटर्न सेम रहेगा। नाइन्थ रो में हमारी ये डिजाइन बनेगी। तो राइट साइड से थर्ड रो फिर से देखिए, पहला फंदा एज स्टिच उतार लेंगे, दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, एक सीधा, फिर से दो उल्टा, दो सीधा और दो उल्टा। ये हो गई हमारी एक डिजाइन। देखिए एज स्टिच के बाद दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, बीच में एक सीधा, फिर दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। इसी को रिपीट करेंगे। तो दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, एक सीधा, फिर दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, एज स्टिच सीधा। ये देखिए बॉर्डर की तरह। अब चौथी सिलाई रॉन्ग साइड से फिर से पूरा उल्टा उल्टा, तो इसको हम पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। चौथी सिलाई रॉन्ग साइड पूरा उल्टा उल्टा। तो ये देखिए लास्ट वाला फंदा सीधा। अब इसी को देखिए हमको रिपीट करना है। तो फिर से हमारी जो पांचवी सिलाई है तो एज स्टिच उतार लेंगे, दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, एक सीधा, दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। ये है हमारा पैटर्न। देखिए इस तरीके से। अब इन्हीं को तेरह फंदों को रिपीट करेंगे फिर से। तो देखिए दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, ये है बीच में सिर्फ़ एक सीधा, फिर से दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा और एज स्टिच सीधा। ये हो गई पाँच सिलाई कंप्लीट। छठवीं सिलाई रॉन्ग साइड पूरा उल्टा उल्टा। सिक्स्थ रो रॉन्ग साइड पूरा उल्टा उल्टा। ये हो गई छठवीं सिलाई कंप्लीट। ये देखिए, सातवीं सिलाई फिर से राइट साइड से सेम रिपीट करना है, रॉन्ग साइड से उल्टा उल्टा बिनना है। तो सातवीं सिलाई, पहला फंदा उतार के दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, एक सीधा। देखिए, दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, फिर एक सीधा, फिर दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। ये हमारी बहुत इजी सी डिज़ाइन की लाइन है। देखिए, अब यहाँ पे दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। ये देखिए, तेरह फंदे। इन्हीं को फिर से रिपीट करेंगे। तो यहाँ पे दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा, बीच में एक सीधा और फिर से दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा और एज स्टिच सीधा। ये हो गई सातवीं सिलाई। देखिए, आठवीं सिलाई हम पूरा उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट करेंगे तो इसको हम ऐसे पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। आठवीं सिलाई रॉन्ग साइड पूरा उल्टा उल्टा। तो ये हो गई हमारी डिज़ाइन की एक तरह से बेस तैयार। अब नाइन्थ रो में यानी कि नवी सिलाई में हम इसको ट्विस्ट करेंगे। यहाँ तक आपको बिल्कुल एक जैसा बनाना है। राइट साइड से जैसे फंदे हैं वैसे ही और रॉन्ग साइड से पूरा उल्टा उल्टा। अब देखिए नाइन्थ रो राइट साइड पहला फंदा उतारेंगे और स्टार्टिंग के इन दो फंदों को हम ऐसे उल्टा बिन लेंगे ऊन पीछे। अब देखिए ये जो हमारा सेंटर का फंदा है, इसके पहले के ये जो चार फंदे हैं इनको हमको ट्विस्ट करना है। इन दो फंदों को बीच में लाना है और इन दो फंदों को आगे लाना है। तो सबसे पहले हम पीछे वाले दो फंदों को इस तरह से देखिए सिलाई पे फंसा लेंगे ऐसे, और चारों फंदों को निकाल दीजिए सिलाई से। ये दो फंदे सीधे वाले जो हैं, पहले हम लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे लेके अंदर की तरफ़ लाएँगे और पीछे वाले फंदे को आगे की तरफ़ ऐसे चढ़ा के इन चारों फंदों को हम सीधा बीनेंगे। एक, दो, तीन और ये देखिए चार। बीच वाला फंदा भी सीधा। और अब इन चारों फंदों को भी ट्विस्ट करना है तो ये सीधा फंदा आगे से बीच में आएगा तो इसको हम आगे की तरफ़ से ऐसे फंसाएँगे। चारों फंदों को सलाई पर से उतार दीजिए और ये दो फंदे ऐसे लेके देखिए पीछे कर लेंगे और सीधे वाले फंदे को आगे की तरफ़ सलाई पे चढ़ा लेंगे और इन चारों फंदों को हम इस तरीके से सीधा बिन देंगे और फिर दो उल्टा। तो ये हो गई हमारी तेरह फंदे की एक डिज़ाइन यहाँ पे देखिए इस तरह से कंप्लीट। इसी तरह से दूसरा भी करेंगे देखिए तो दो उल्टा ऊन पीछे करेंगे। अब ये दो फंदा अंदर की तरफ़ जाएगा और ये दो फंदा बाहर की तरफ़ आएगा पीछे से। तो ये देखिए पीछे से इन दो फंदों को ऐसे कर लेंगे, या आपको अगर आसानी पड़े तो इन चारों फंदों को सिलाई पर से उतारिए। ये दो फंदा सबसे पहले चढ़ा लीजिए लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे और पीछे वाले फंदे को ऐसे पीछे की तरफ़ से लाके सिलाई पे आगे कर लेंगे और चारों फंदों को हम सीधा बिन देंगे। तो एक, दो, तीन और ये चार। बीच वाला फंदा इसको भी सीधा बीनेंगे। अब ये चार फंदा तो इसको इस तरह से कर लीजिए। आगे वाले दो उल्टे फंदे पहले लेफ़्ट हैंड की सिलाई पे लेंगे और पीछे वाले दो सीधे फंदे को ऐसे आगे की तरफ़ से लाके सिलाई पर चढ़ा लेंगे और इन चारों फंदों को भी हम सीधा बिन देंगे। तो दो, तीन, चार। लास्ट के दो फंदे उल्टे और एज स्टिच सीधा। देखिए इस तरीके से ये हमारी डिज़ाइन बन गई। रॉन्ग साइड दसवीं सिलाई यानी कि टेंथ रो पूरा उल्टा उल्टा। तो इसको पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। सारी ही सिलाइयाँ उल्टा उल्टा ही बिनना है रॉन्ग साइड से। तो जितने फंदे ट्विस्ट हुए हैं वो सब राइट साइड में हुए हैं। आठ सिलाई बिल्कुल सेम। नौवीं सिलाई में हमारी डिज़ाइन यानी केबल जो है वो हम ट्विस्ट करेंगे और फंदे को जो एक फंदा सेंटर का है उसके दोनों तरफ़ के चार चार फंदों को हम पलट देंगे, ट्विस्ट कर देंगे और ये हमारा रॉन्ग साइड है। दस सिलाई हमारा पैटर्न यहाँ पे तैयार हो गया।
तो ये देखिए, ये पैटर्न तैयार। अब इसके ऊपर जब हमको बनाना है तो फिर से देखिए, पहली सिलाई रिपीट करेंगे तो पहला फंदा उतार के देखिए यहाँ पे दो उल्टा, दो सीधा, और अब ये देखिए, ये जो सीधा था इसको हम दो उल्टा कर देंगे। बीच वाला फंदा सेम रहेगा यानी सीधा। फिर से देखिए, ये जो चार फंदे हमने सीधे बीने थे पिछली बार, इसमें से दो उल्टा, दो सीधा, दो उल्टा। ये देखिए, फिर से हमारी पहली सिलाई रिपीट हो गई। दूसरा डिजाइन सेम, दो उल्टा, उन पीछे। अब ये देखिए, ये जो चार सीधे थे तो ये वाले दो फंदे हम सीधे बीनेंगे और अंदर वाले दो फंदे हम उल्टे बीनेंगे। एक सीधा, फिर इसके बाद देखिए ये जो स्टार्टिंग के है इसको हम दो उल्टा और पीछे के दो फंदों को सीधा, लास्ट में दो उल्टा और एज स्टिच सीधा। तो ये है हमारी डिजाइन का बेस। तो फर्स्ट रो फिर से रिपीट हुआ यहाँ पे। अब रॉन्ग साइड से उल्टा बिनते हुए इन्हीं सिलाइयों को रिपीट करते हुए हम ये डिजाइन कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक सिलाई, ये एक दो तीन चार पांच, देखिए दसवीं सिलाई में हमारा डिजाइन कंप्लीट। एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, यानी दस दस सिलाई में हमारा ये डिजाइन बनके तैयार हुआ है। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिजाइन आपको जरूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिजाइन पसंद आती है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग, तब तक के लिए बाय।